Hello dear students, welcome back to my YouTube channel BARUT ENGLISH HUB. This is Rajni. Dear students, आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे, तो देखिए क्या डिस्कस करेंगे आज हम, तो हम डिस्कस करेंगे B.A 3rd Sem से पोइम सेकंड है जो आपकी Sonnet 18, जो कि William Shakespeare के द्वारा राइट की गई है। तो इसकी समरी को डिस्कस करेंगे। तो देखिए आपको पता है जो थर्ड सेम है हमारा, इसमें आपके 6 मार्क्स के तो वेरी शॉर्ट क्वेश्चंस आते हैं, और उसके बाद देखिए उसके बाद आते हैं आपके 6 प्लस 6 मार्क्स के, यानी 12 मार्क्स के 2 क्वेश्चंस आते हैं जो आपके शॉर्ट क्वेश्चंस होते हैं। उसके बाद आपका 12 नंबर का आता है एक लॉन्ग क्वेश्चन, जो आपको 2 में से एक करने के लिए कहा जाता है, यानी 2 क्वेश्चंस आते हैं, वहाँ से आपको कोई भी एक क्वेश्चन करना होता है। तो देखिए आपके चाहे यहाँ पर 6 मार्क्स का क्वेश्चन आए, चाहे आपका 12 मार्क्स का क्वेश्चन आए, तो आपको क्या करना है, आपको ये डायरेक्ट समरी राइट कर देनी है। तो देखिए आज हम इसी समरी को करेंगे, चाहे आप इसको लॉन्ग क्वेश्चन मान सकते हैं, चाहे तो आप इसको लॉन्ग क्वेश्चन कह सकते हैं या फिर इसे आप समरी भी कह सकते हैं। तो इसको आज हम डिस्कस करेंगे। तो देखिए जो ये हमारा सेकंड पोइम है, सेकंड पोइम आपकी जिसका नाम है Sonnet 18, Sonnet 18 इसका नाम है। सोनेट देखिए क्या होता है, सोनेट एक टाइप की पोइम ही होती है। Sonnet is a type of poem. तो पोइम ही होती है ये एक, जो कि 14 लाइंस में लिखी जाती है। और जो ये सोनेट है ये एटीन्थ नंबर का सोनेट है। ये क्या है, 18। तो एटीन्थ नंबर का सोनेट है। तो आपको पता है जो हमारे राइटर है William Shakespeare, ये देखिए एलिजाबेथन एज के राइटर थे, एलिजाबेथन एज, तो इस एज के ये राइटर थे। हमारे इंग्लिश लिटरेचर में 10 एजेस है, जिनमें से एक है एलिजाबेथन एज। तो देखिए एलिजाबेथन एज के राइटर है जो William Shakespeare, इन्होंने टोटल 144 सोनेट्स लिखे थे। ये सोनेट है जो यहाँ पर, तो ये ऐसे ऐसे इन्होंने 154 सोनेट्स लिखे थे, 154 सोनेट लिखे थे, जिनमें से जो ये सोनेट आज हम करने वाले हैं ये है एटीन्थ नंबर का सोनेट। तो इसको आज हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे, इसकी समरी को डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसकी समरी को। तो देखिए Sonnet 18 is a prominent poem, ये बहुत ही प्रसिद्ध कविता है, which is written by famous playwright, जो कि एक बहुत ही फेमस प्रसिद्ध प्ले राइट। प्ले राइट क्या होता है, प्ले राइट होता है जो कोई नाटक लिखता है। तो एक, अ, फेमस प्ले राइट William Shakespeare के द्वारा लिखी गई है। तो उसके बाद देखिए William Shakespeare wrote 144 sonnets. अभी मैंने आपको बताया कि William Shakespeare है जो, इन्होंने एक सौ चौवन सोनेट्स लिखे थे। And sonnet 18 is one of them. और जो ये हमारा Sonnet 18 है, यानी जो एटीन्थ नंबर का सोनेट है, ये इन एक सौ चौवन सोनेट्स में से एक है। उसके बाद देखिए, in this sonnet the poet seems to feel that the fair youth, fair youth, तो देखिए यहाँ तक देखते हैं एक बार। इन दिस सोनेट, इस सोनेट के अंदर जो हमारा पोइट है सीम्स टू फील, तो वो कैसा फील करता हुआ प्रतीत होता है, यानी कैसा लगता है वो, यानी कि जो पोइट है वो क्या फील कर रहा है। दैट द फेयर यूथ, कि जो फेयर यूथ है, तो ये फेयर यूथ है तो ये कौन है, ये है हमारे पोइट के फ्रेंड, जिसका नाम क्या था, डब्ल्यू एच। तो W H, mister W H कौन थे, William Shakespeare के फ्रेंड थे, जिसको इन्होंने फेयर यूथ कहा है, यानी कि बहुत ही खूबसूरत युवा व्यक्ति कहा है। उन्होंने अपने मित्र को बहुत ही खूबसूरत और जवान कहा है। In this sonnet the poem, sorry, in this sonnet the poet seems to feel that the fair youth his friend would be immortalized through poetry. तो इस सोनेट के अंदर पोइट क्या करते हुए लगते हैं, तो हमें लगता है कि जो हमारे पोइट है William Shakespeare है, वो अपने फ्रेंड को, जिसको वो फेयर यूथ कहते हैं, उसको भी अपनी पोइट्री के थ्रू, अपनी कविता के थ्रू, यानी वो अपने इस सोनेट के थ्रू अपने मित्र को, अपने फ्रेंड को इमोर्टलाइज करना चाहते हैं। इमोर्टलाइज्ड होता है अमर कर देना। अमर क्या होता है, जो कभी भी मरता नहीं है। यानी पोइट क्या चाहता है कि लोग जैसे जैसे उसकी पोइट्री को पढ़ेंगे, इस सोनेट को पढ़ेंगे, तो इस सोनेट के थ्रू, इस सोनेट के द्वारा वो अपने मित्र को अमर कर देगा। यानी जब जब कोई भी इस सोनेट को पढ़ेगा तो वो हमेशा ही उसके फ्रेंड के बारे में पढ़ेगा। तो इस तरह से उसका मित्र इस पोइट्री के थ्रू क्या हो जाएगा, तो उसका फ्रेंड इस कविता के थ्रू, इस सोनेट के थ्रू इमोर्टलाइज हो जाएगा, अमर हो जाएगा। उसके बाद देखिए, Sonnet 18 is often titled. Sonnet 18 को प्राय क्या कहा जाता है, यानी हमेशा नहीं, यानी कि कभी-कभी लोग इसको और क्या कहकर बुला पुकारते हैं इस Sonnet 18 को, तो लोग इसे shall I compare thee to a summer's day. लोग इस पोइम को और किस नाम से जानते हैं, तो वो जानते हैं shall I compare thee to a summer's day.
इन दिस सोनेट, इस सोनेट के अंदर the poet praises the beauty of his best friend. तो इस, अ, पोइम के अंदर, इस सोनेट के अंदर जो हमारे पोइट है वो प्रेज करते हैं। प्रेज होता है किसी की तारीफ करना, तारीफ या फिर आप इसे प्रशंसा भी बोल सकते हैं, किसी की प्रशंसा करना। यानी वो इस सोनेट के अंदर अपने, अ, प्यारे मित्र की, अपने प्रिय मित्र की, अपने पक्के दोस्त की ब्यूटी की, यानी उसका जो फ्रेंड है उसकी सुंदरता की वो क्या करते हैं, इसमें तारीफ करते हैं, प्रेज करते हैं, विदाउट एनी रीजन, बिना किसी रीजन के। यानी कि पोइट इस सोनेट के थ्रू, इस सोनेट के द्वारा अपने बेस्ट फ्रेंड की प्रशंसा करते हैं। तो देखिए, and through his friend's beauty, और अपने फ्रेंड की ब्यूटी के थ्रू, यानी अपने मित्र की सुंदरता के द्वारा, he describes the theme of the stability of love. वो क्या दिखाते हैं, वो थीम दिखाते हैं इस पोएम का, इस सोनेट का। यानी कि इस जो सोनेट है, ये, ये पोएम है जो, उसका थीम क्या है, उसका विषय क्या है, तो क्या दिखाना चाहते हैं इस सोनेट के थ्रू, स्टेबिलिटी ऑफ लव, प्यार की स्थिरता, कि प्यार हमेशा स्थिर रहता है, प्यार कभी भी बदलता नहीं है। And its power to immortalise someone, और प्यार की ताकत। तो इसका विषय क्या है इस पोएम का, प्यार की स्थिरता और प्यार की पावर को, प्यार की शक्ति को दिखाना है कि कैसे प्यार की स्थिरता और प्यार की जो पावर है उसको इमोर्टलाइज किया जा सकता है। यानी अगर हम किसी को सच्चा प्यार करते हैं तो हमारे प्यार की वो ताकत है, उसको, उस प्यार को और उस प्यार की ताकत को हम क्या कर सकते हैं, इमोर्टलाइज कर सकते हैं। इमोर्टलाइज अभी मैंने बताया क्या होता है, अमर, यानी प्यार की ताकत को अमर किया जा सकता है, चाहे वो प्यार किसी के लिए भी हो। संबंध क्या होता है, कोई भी, यानी किसी भी व्यक्ति के लिए अगर हमारा प्यार है तो उसे क्या कर, किया जा सकता है, तो उसे हम क्या कर सकते हैं, उसे हम अमर कर सकते हैं। उसके बाद देखिए, the poem starts with the rhetorical question. ये पोइम है जो रेटोरिकल क्वेश्चन के द्वारा शुरू होती है। रेटोरिकल क्वेश्चन क्या होता है, तो देखिए रेटोरिकल क्वेश्चन की बात करें तो क्या होता है ये, जब हम क्या करते हैं, किसी से कोई प्रश्न करते हैं, किसी से कोई क्वेश्चन करते हैं और खुद ही हम क्या करते हैं, इस क्वेश्चन का रिप्लाई कर दे, देते हैं। यानी कि हम प्रश्न भी खुद करते हैं और उसका जवाब भी क्या करते हैं, खुद ही दे देते हैं। तो उसे कैसा क्वेश्चन कहा जाता है, तो उसे रेटोरिक कहा जाता है, रेटोरिकल क्वेश्चन कहा जाता है। यानी ऐसा क्वेश्चन जिसका जवाब भी हम खुद ही दे देते हैं या फिर पोइट को उसका जवाब खुद ही पता होता है, तो उसे हम रेटोरिकल क्वेश्चन कहते हैं।
तो यहाँ पर जब पोइम स्टार्ट करता है पोइट तो वो कैसे करता है? तो वो रेटोरिकल क्वेश्चन के साथ करता है। टू एड्रेस हिज फ्रेंड, क्या करते हुए? अपने फ्रेंड को एड्रेस करते हुए, संबोधित करते हुए, यानी वो अपने फ्रेंड को कुछ कहते हुए इस पोइम को स्टार्ट करता है। तो क्या कहता है वो? Shall I compare thee to a summer's day, कि क्या मैं, कि क्या मैं तुम्हें समर डे यानी कि गर्मी के एक दिन के साथ क्या मैं तुम्हें कंपेयर कर सकता हूँ? तो ये क्वेश्चन पोइट अपने फ्रेंड से करता है कि क्या मैं तुम्हें इस गर्मी के दिन से कंपेयर कर सकता हूँ। ऐसा क्यों करता है पोइट? क्योंकि उसे वो दिन बहुत खूबसूरत लगता है, बहुत चमकदार लगता है। तो आपको पता है कि गर्मियों में जब धूप भी निकलती है, अच्छा मौसम होता है, तो उस मौसम को देखकर कवि का मन बिल्कुल खुश हो जाता है और वो इस मौसम की सुंदरता की तुलना किसके साथ करता है? तो वो अपने, अ, फ्रेंड के साथ करता है और उसे क्या कहता है कि क्या मैं तुम्हारी सुंदरता को या तुम्हें इस गर्मी के दिन के साथ तुलना कर सकता हूँ। And rest of the poem is the answer to the question. और देखिए अभी मैंने बताया कि रेटोरिक क्वेश्चन क्या होता है, जिसमें आंसर भी खुद ही बता देते हैं। तो बाकी की जो पोइम है वो क्या है, वो इस क्वेश्चन का जवाब है। यानी कि पोइट ने ये क्वेश्चन किया कि क्या मैं तुम्हें इस गर्मी के दिन के साथ कंपेयर कर दूं, उसके बाद क्या कहता है वो, इसका जवाब भी वो खुद ही दे देता है। By the use of various devices like imagery and figurative language. जो पोइट है हमारा William Shakespeare, वो क्या करता है, वेरियस डिवाइसेस यानी कि बहुत सी डिवाइसेस का यूज करता है, जैसे कि इमेजरी। इमेजरी क्या होता है, जिसमें हम क्या करते हैं, जिसमें हम, जिसमें हम इमेज बनाते हैं किसी चीज़ की, यानी कि चित्रांकन करते हुए चित्रित भाषा का यूज करता है, इमेजेस बनाता चलता है। यानी पोइट जैसे जैसे कुछ बोलता जाता है उन वर्ड्स के थ्रू एक इमेज हमारे माइंड में बनती जाती है। तो ऐसी लैंग्वेज का यूज पोइट करता है। एंड फिगरेटिव लैंग्वेज, और फिगरेटिव लैंग्वेज का यूज करता है, यानी कि एक सजीव भाषा का यूज करता है Shakespeare to enhance the beauty. तो यहाँ पर देखिए शेक्सपियर के बाद लिख लेना to, to enhance the beauty of his friend, ताकि वो अपने फ्रेंड की सुंदरता को क्या कर सके, बढ़ा सके। एनहेंस क्या होता है, एनहेंस होता है बढ़ाना, किसी चीज़ को बढ़ाना यानी कि बड़ा कर देना। तो पोइट क्या करता है यहाँ पर, इन डिवाइसेस के थ्रू, इमेजरी और फिगरेटिव लैंग्वेज के थ्रू William Shakespeare है जो अपने फ्रेंड की ब्यूटी को बढ़ाने की कोशिश करता है।
In the first stanza the poet starts to make comparison of his friend's beauty with the summer's day in the month of May. तो देखिए, पहला स्टेंजा जब आता है इस पोइम का, जो पोइट है हमारे William Shakespeare, वो क्या करना शुरू करते हैं, स्टार्ट्स टू मेक कंपैरिजन, वो तुलना करना शुरू करते हैं। किसकी तुलना? ऑफ हिज फ्रेंड्स ब्यूटी, वो अपने मित्र की सुंदरता, अपने मित्र की सुंदरता की तुलना करना शुरू कर देते हैं। तो अपने फ्रेंड की ब्यूटी की सुंदरता की तुलना वो किसके साथ करते हैं, यानी वो कंपैरिजन अपने फ्रेंड की सुंदरता का किसके साथ करते हैं, तो वो करते हैं समर्स डे, तो वो गर्मी के दिन के साथ करते हैं in the month of May, जो कि मई का महीना होता है, उसमें जो गर्मियाँ पड़ती है, तो उस गर्मी में जो चमकीला दिन होता है, खूबसूरत दिन होता है, तो उसके साथ कवि अपने फ्रेंड की सुंदरता की तुलना करता है। तो देखिए, आपको लगता होगा कि जो मई मंथ होता है इसमें इतनी गर्मी होती है तो वो सुंदर दिन कैसे हो सकता है। तो इसके लिए आपको बता देती हूँ कि ये दिन जो मई है, मई का जो मंथ है, उसमें गर्मी हमारे इंडिया में होती है, इंग्लैंड में नहीं। और William Shakespeare कहाँ की बात कर रही है, तो वो बात कर रहे हैं इंग्लैंड की, यूके की बात कर रही है, यूनाइटेड किंगडम की, ना कि वो इंडिया की बात कर रही है। तो वहाँ पर जो मई मंथ है उसमें क्या होता है, मई के महीने में वहाँ पर बहुत ही खूबसूरत दिन होते हैं, ना ही गर्मी होती है पर सर्दी होती है, पर सर्दी भी कैसी, जिसमें धूप निकली होती है, तो वो दिन उनके लिए बहुत ही खूबसूरत रहते हैं। तो इसलिए पोइट अपने फ्रेंड की सुंदरता की तुलना इस मई के महीने के एक गर्मी के दिन के साथ करता है। But after this comparison the poet says that, पर इस कंपैरिजन के बाद जो पोइट है वो कहता है that his friend's beauty is much better than that of the summer's day. अब पोइट पहले तो क्या करता है, तुलना करता है अपने मित्र की ब्यूटी की, किसके साथ, इस समर डे के साथ, पर जल्दी ही वो इससे बदल जाता है और वो क्या कहता है, नहीं नहीं, जो मेरा फ्रेंड है वो क्या है, वो इस गर्मी के चमकीले दिन से भी ज़्यादा खूबसूरत है, यानी कि इतना तो ये दिन भी खूबसूरत नहीं है जितना उसका मित्र खूबसूरत है, यानी कि वो अपने फ्रेंड को इस गर्मी के दिन से ज़्यादा खूबसूरत बताता है। एंड गोज अहेड, और वो थोड़ा आगे बढ़ता है, यानी पोइट अब इसके बाद थोड़ा आगे बढ़ते हुए क्या कहता है, एंड सेज, और कहता है his beauty like the summer itself, कि मेरे फ्रेंड की जो सुंदरता है वो गर्मी के एक दिन की तरह नहीं बल्कि खुद गर्मी की तरह है। यानी जैसे गर्मी होती है लंदन में, इंग्लैंड में, जैसे गर्मी है बहुत खूबसूरत लगती है वहाँ पर क्योंकि वहाँ ज़्यादा सर्दियाँ पड़ती है, तो ठीक उसी तरह से उसका फ्रेंड है जो, उसकी भी सुंदरता कैसी है, उसकी, अ, उसके जो फ्रेंड की सुंदरता गर्मी की जैसी है, ना कि गर्मी के एक दिन जैसी, बल्कि पूरी गर्मी ही क्या है उसके फ्रेंड के जितनी खूबसूरत है। But even this time he doesn't content, पर इसके बावजूद पोइट है जो हमारा, बट इवन दिस टाइम, इस बार भी, इस समय भी वो क्या करता है, ही डजेंट कंटेंट, वो संतुष्ट नहीं होता। तो देखिए कंटेंट क्या होता है, कंटेंट होता है सेटिस्फाई, सेटिस्फाई आपको पता है संतुष्ट होना। तो देखिए इस बार भी जो पोइट है वो इस बात से संतुष्ट नहीं होता। किस बात से? अपने फ्रेंड का कंपैरिजन करने के बाद, यानी कि अपने फ्रेंड की तुलना जब वो गर्मी के दिन की बजाय गर्मी के साथ भी कर देता है तब भी उसे संतुष्टि नहीं मिलती। क्यों नहीं मिलती? क्योंकि वो अपने फ्रेंड को इस समर से ज़्यादा खूबसूरत बताता है। यानी कि ना ही तो वो गर्मी का सिर्फ एक दिन खूबसूरत है और ना ही पूरी गर्मी खूबसूरत है, बल्कि उन सबसे खूबसूरत कौन है, वो है उसका मित्र, उसका बेस्ट फ्रेंड। अब देखिए, because summer's span is too short itself. तो देखिए एक बार मैं इसको क्या कर देती हूँ, क्लियर कर देती हूँ ताकि आपको सब साफ दिखाई दे। तो देखिए जो ये हमारा पोइट है, because summer's span is too short itself, क्योंकि पोइट कहता है कि जो गर्मी होती है उसका स्पैन, स्पैन क्या होता है, अवधि, समय, काल, कि जो गर्मियों के दिनों की अवधि है, जो गर्मियों के दिनों का समय है, वो समय कितना है, टू शॉर्ट इटसेल्फ, वो अपने आप में ही, इटसेल्फ मीन्स अपने आप में ही, क्योंकि ये गर्मी है जो अपने आप में ही इसका स्पैन है, जो इसकी अवधि है वो बहुत कम होती है। यानी जब इंग्लैंड में गर्मी पड़ती है तो बहुत ही कम दिनों के लिए, कम समय के लिए पड़ती है। He says that his friend's beauty is superior that can conquer death itself. तो पोइट कहता है कि जो मेरा मित्र है उसकी सुंदरता सबसे ज़्यादा सुपीरियर है, यानी सबसे ज़्यादा है मेरे फ्रेंड की सुंदरता, जो कि डेथ को, यानी डेथ खुद भी क्या कर सकती है, हार सकती है मेरे फ्रेंड की सुंदरता को देखकर। यानी मेरा फ्रेंड इतना खूबसूरत है कि वो मौत को भी क्या कर सकता है, हरा सकता है, यानी मौत पर भी वो कन्क्वर कर सकता है। कन्क्वर होता है जीत पाना, यानी कि मेरे फ्रेंड की सुंदरता को देखकर तो मौत भी हार सकती है और मेरे फ्रेंड की सुंदरता जीत सकती है। उसके बाद देखिए, हिज ब्यूटी इज़ एवरलास्टिंग. तो पोइट यहाँ पर कहता है कि जो मेरे फ्रेंड की सुंदरता है वो कैसी है, वो एवरलास्टिंग है, यानी कि मेरे मित्र की सुंदरता कभी भी ना ख़त्म होने वाली है, यानी मेरे फ्रेंड की सुंदरता इतनी है जो कभी भी ख़त्म नहीं होगी। बेशक से गर्मी का दिन ख़त्म हो सकता है, गर्मियाँ खुद ख़त्म हो सकती है, पर मेरे मित्र की सुंदरता कभी भी ख़त्म नहीं होगी। इन द एंड, अंत में क्या होता है, द पोइट आर्टिकुलेट्स, पोइट इस कविता को आर्टिकुलेट करता है। आर्टिकुलेट होता है उच्चारण करना, गाना किसी चीज़ को। पोइम को हमेशा क्या किया जाता है, एक सॉन्ग की तरह होती है पोइम जिसको हमेशा उच्चारण किया जाता है, गाया जाता है, रिसाइट किया जाता है, रिसाइट, रिसाइट किया जाता है। In the end the poet articulates that, जो पोइट हैं अंत में इस कविता को उच्चारण करते हुए कहते हैं, with the passage of time, कि जैसे जैसे टाइम पास होगा, जैसे जैसे समय बीतता जाएगा, the fairness of his friend will grow, तो वैसे वैसे क्या होगा, एक तरफ तो टाइम खत्म होता जाएगा, बीतता जाएगा, पास होता जाएगा टाइम, दूसरी तरफ मेरे फ्रेंड की सुंदरता है, जो फेयरनेस क्या होती है, सुंदरता, वैसे वैसे मेरे मित्र की सुंदरता ग्रो होती चली जाएगी। ग्रो होता है बढ़ना, एनहेंस होना, तो वैसे वैसे मेरे मित्र की सुंदरता बढ़ती जाएगी। Through the eternal lines of his poetry, किसके थ्रू, जो उसने ये पोइट्री लिखी है, उसने जो ये सोनेट लिखा है, Sonnet 18 लिखा है, उसके थ्रू, इस Sonnet 18 के थ्रू उसके फ्रेंड की, William Shakespeare के फ्रेंड की सुंदरता क्या होती जाएगी, बढ़ती चली जाएगी, ग्रो करती जाएगी, ना कि ख़त्म होगी। क्योंकि जैसे जैसे लोग उसके बारे में पढ़ेंगे कि उसका मित्र कितना सुंदर था, तो वैसे वैसे वो अंदाज़ा लगाते जाएंगे कि उसका फ्रेंड सच में ही सुंदर था। इसके लिए उन्होंने इसलिए ही कविता लिखी है। तो I hope आपको सब कुछ अच्छे से समझ आया होगा।